आज की वीडियो में class 4 Lesson13 LOVELY SEASONS यह एक पोयम है, इसके विषय में अच्छे से समझेंगे और इसका हिंदी में अनुवाद, हिंदी में अर्थ बहुत ही सरल शब्दों में समझेंगे। लवली, लवली का मतलब होता है सुंदर या प्यारा। सीजन्स मीन्स होता है मौसम्स, मतलब प्यारे मौसम्स। जो साल के 12 महीनों में जो विभिन्न मौसमों को हम लोग देखते हैं उसी को इस वीडियो में देखेंगे और अच्छे से समझेंगे। कौन से महीने में कौन सा मौसम आता है, कौन सी ऋतुएं आती हैं, आइए अच्छे से देखते हैं। The first month of the year is January. साल का पहला महीना जनवरी है। जो जनवरी महीना है वो साल का पहला महीना होता है। Followed by a cold and foggy February. पीछे से ठंडी और कोहरा वाला महीना फरवरी आता है। मतलब जनवरी के बाद फरवरी महीना आता है। फरवरी जो महीना होता है वह उसमें बहुत ज़्यादा ठंडी और कोहरा रहता है, मतलब कोहरा और ठंडी वाला मौसम होता है। Then comes March with the spring. तब आता है मार्च विथ द स्प्रिंग, बसंत ऋतु के साथ। मतलब जनवरी और फरवरी के बाद मार्च आता है, मार्च बसंत ऋतु के साथ आता है। स्प्रिंग मीन्स होता है बसंत ऋतु। And in April blossoms everything. और अप्रैल के महीने में, अप्रैल के महीने में हर चीज़ें खिल जाती हैं, मतलब हर जगह हरियाली छा जाती है, हर चीज़ें खिल जाती हैं। May and then June are very hot. मई और तब जून बहुत गर्मी होती है, मतलब मई और जून में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। In July and August we see rain drops. जुलाई में और अगस्त में, जुलाई और अगस्त में हम लोग रेन ड्रॉप्स, बारिश की बूंदों को देखते हैं। मतलब जुलाई और अगस्त में बारिश का मौसम होता है, बारिश होती है, बारिश की बूंदें देखने को मिलती है। September is the ninth and the tenth October. September जो सितंबर का महीना है वह नौवां महीना है और दसवां महीना अक्टूबर है। Leaves fall as autumn ends in November. पत्तियों को झड़ाने वाला या पत्तियों को गिराने वाला जो पतझड़ का मौसम होता है उसका एंड होता है, उसका अंत होता है नवंबर में। मतलब नवंबर के महीने में पत्तियों को झड़ने वाला जो पतझड़ का मौसम होता है, जो पतझड़ मौसम होता है वो नवंबर में ख़त्म हो जाता है। आप लोग देखते होंगे जो नवंबर का महीना है उसमें पत्तियों, जो वृक्ष होते हैं पत्तियां उनसे गिर जाती हैं और पतझड़ का जो महीना होता है ख़त्म हो जाता है। उसके बाद कलियां खिलना स्टार्ट होती हैं। The last month of the year is easy to remember. साल का अंतिम महीना याद करना सरल है। इजी मतलब सरल, रिमेंबर मतलब याद करना। साल का अंतिम महीना कौन सा है, आइए नीचे वाली लाइन में देखते हैं। जो अंतिम महीना है वो याद करना बहुत ही सरल है। Christmas comes in the twelfth month That is December. Christmas, Christmas आता है ट्वेल्थ महीने में, बारहवें महीने में, that is दिसंबर, जो कि दिसंबर है। और बारहवां महीना जैसा कि यहाँ पर दिया गया है कि याद करना बहुत सरल है, वो बारहवां महीना कौन सा है? दिसंबर। और दिसंबर के महीने में ही क्रिसमस डे आता है, क्रिसमस आता है। तो बच्चों, आप लोगों ने देखा साल के बारह महीनों में प्यारे प्यारे जो मौसम से आ रहे थे, मौसमों में जो परिवर्तन हो रहा था वो यहाँ पे दिया गया है। और साल के बारह महीने में कौन सा महीना किसके बाद आएगा वो भी इस वीडियो में अच्छे से दिया गया है। I hope आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और हिंदी में जो इसका अर्थ है वो बहुत ही सरल शब्दों में आप लोगों ने समझा होगा। अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी है तो एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स के वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर और हिंदी में अनुवाद बहुत ही सरल शब्दों में समझाया जाएगा। और आपको बता दें कि इस चैनल पर, मतलब इस Creative Life चैनल पर class 4 English की एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, जहां पर class 4 English के सारे वीडियोज वहां पर अवेलेबल है। वहां पर जाकर आप आसानी से सारे वीडियोज को पा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।